एक वर्ष है 1907 जहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन होता है सूरत में, और वहां पे आपका इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी आईएनसी दो भागों में विभक्त हो जाती है। एक बन जाते हैं गरम दल और एक बन जाते हैं नरम दल। गरम दल की बात करें तो गरम दल के प्रमुख नेताओं की बात करते हैं तो लाल बाल पाल थे, यानी लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और उसके बाद बिपिन चंद्र पॉल, ये आपके क्या थे, प्रमुख नेता थे गरम दल के। और नरम दल की बात करें तो दादा भाई नौरोजी, उमेश चंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता जी। ये 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, इसलिए इसे सूरत विभाजन के नाम से भी जाना जाता है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 1885 में ए ओ ह्यूम और दादा भाई नौरोजी जी ने की थी। For more videos subscribe Vardhanam Academy.